तो पचास से अधिक लोगों की हत्या जिसमें लगभग चालीस दलित हैं, लगभग चालीस लोग, I don't want to distinguish death in the name of caste, but मैं आज इस सवाल पूछना चाहता हूँ, जो लोग कैंडल मार्च करते हैं, जो लोग दलित के अधिकार के लिए लड़ते हैं, वो आज कहा हैं, क्यूं इन प्रशनों पर वो चुप हैं कि आखिर लगभग चालीस दलितों की जीवन के साथ खिलवाड क्यूं किया गया, आज जो अकबार में तत्य हैं, उसमें बड़े स्पश्ट रूप से लिखा गया है, कि जहां पर ये दुकान था, वो एक बिजी स्ट्रीट है, इसमें पू गोविंद राज उसका गोडाम लोकेटेड है, और सबसे बड़ी बात है, यहां पर आप देखिये, कि यहां पर वो कहते हैं कि जो गोविंद राज है, जो इसका किंग पिंग है, उसके घर के फोटो को, तस्वीर को, मीडिया में दिखाया गया था, उसके घर के बाहर DMK के स्टिकर्स लगे हुए हैं, और घर के अंदर भी DMK के स्टिकर्स लगे हुए हैं, जस्टिमाजिन पिंग पिंग, प्रबबली बिलॉंग्स तो DMK, I am using the word प्रबबली, because investigations are on, I don't want to declare anything before the investigation pronounces who the culprit is, but I have complete faith on the media, media का जो ये investigation आया है, और media ने जो दिखाया है, camera में, the camera does not lie, the house of Govind Raju, the man, who is the kingpin of this murder I would say, clearly shows that on the gates of Mr. Govind Raju, and inside the premises of Mr. Govind Raju, there are umpteen numbers of stickers of DMK, so my question to Mr. Stalin, the chief minister of Tamil Nadu is, sir, are you complicit or not, who will answer on your behalf, will you hold a press conference and answer yourself, or do we expect a state press conference, who can give us the truth, आज इस अक्बार में, बहुत पस्टूरूब से लिखा है कि सुबई 5 बजे से ये दुकान शुरू हो जाती थी, सुबई 5 बजे से ये दुकान शुरू हो जाती थी, और 7 बजे तक, पूरी गहमा गहमी और भीड रहती थी, सबको मालूम रहता था, और गुरु मूर्थी करके एक व्यक्ति है वो वहाँ पर दुकान उसकी और कोई दुकान है तो वो बताता है कि साथ वजे तो वहाँ बहुत भी रहती थी और तमिल में वो कहता है कि कासू इरडू बॉटल इल्ला पैकेट कैशू तो कैश होने से कैश इरडू बॉटल इल्ला पैकेट अगर कैश होता है तो बॉटल खरीदते हैं इल्ला मतलब अगर कैश नहीं है तो हम पैकेट खरीद तो लोग जो आते थे वो प्लास्टिक के उसके अंदर थोड़ा सा रहता था इलिसिट शराब अवैज शराब वो खरिद के लिए आते थे और लोग वो पीते थे और ये दशकों से चल रहा था हम सब देखते थे यहां एक विटनेस का भी इस अखबार ने आज जिकर किया है आगे जो वहां का इंडिपेंडेंट काउंसलर है उसने कुछ ऐसे तथे रखे हैं उसका नाम पलराज है पलराज ने कुछ ऐसे तथे रखे हैं जो चौकाने वाले हैं पलराज कहते हैं कि इसमें DMK का प्रेशर पॉलिटिक्स भी है जो इस जिल्ले का जहां ये ट्रेजेडी हुई जो इस जिल्ले का कलेक्टर है कलेक्टर का पहला स्टेटमे था कि यह जो मौते हो रही है this is not because of illicit liquor यह जो मृत्यू हुई है यह शराब के कारण नहीं हुई है मंगलवार को जब यह कांड हुआ डेडबोडी सडकों पर पड़ी मिलती है डोर टू डोर लोग जाके जहां जहां लोगों ने शराब लिया था उनको निकालते हैं अस्पताल लेके जाते हैं तब तक कई लोग रस्ते में मर जाते हैं मगर कलेक्टर का पहला बयान है यह मौत शराब के कारण नहीं हुई है जिसके कारण काउंसलर कहता है जिन लोगों के पास स्टॉक थी शराब की वो निश्चिन्त हो गया कि शराब के कारण तो मौत नहीं हुई है हम शराब पी सकते हैं तो बुद्धवार तक लोग शराब पीते हैं और बुद्धवार को भी मौते होती है आप सोचिए अगर कलेक्टर सही कह देते कि अभी आप शराब के कारण मौते हुई है और जहां शराब विक रहा है हम उस पर रेड कर रहे है कोई भी इलिसिट शराब को हाथ ना लगाए क्योंकि शराब पीने से ही मौते हुई है तो कई जाने बच जाती मगर ये इंडिपेंडेंट काउंसलर कह रहा है बहुत पस्ट रूप से कह रहा है कि आखिर कलेक्टर ने ऐसा बयान क्यों दिया कलेक्टर ने बयान ऐसा इसलिए दिया क्योंकि अगले दिन एसेंबली थी अगले दिन विधान सभा का शुरू होना था और इसलिए आकाओं ने, DMK के बड़े नेताओं ने, शायद चीफ मिनिस्टर ने खुद कलेक्टर को फोन करके कहा, कि आप इस प्रकार का बयान दीजिए, हम ये तथि जानना चाहते हैं कि वाकई, क्योंकि ये सुनने में आ रहा है, कलेक्टर के उपर कौन होता है, चीफ सेक का बयान दीजिए कि विधान सभा में हो, हला हंगामा ना हो, हो हला ना हो, then who is complicit, shouldn't the chief minister come out with a statement, और should he be silent, मुझा आश्चर ये होता है, इसमें बड़े पस्ट रूप से कहा गया है, कि the delay and the initial denial had tragic consequences, ये जो डिले हुआ और जो initial denial हुआ, उसके कारण tragic consequences हुए, those who had stock of liquor continued to drink it, more than a dozen people died by Wednesday evening, क्योंकि collector बार बार कह रहे थे कि शराब पीने से मृत्यू नहीं हुई है, आप डरिये मत, आप शराब पीने से नहीं मर रहे हैं, तो जिनके पास stock थी, वो बुद्वार को भी शराब पी रहे थे, और more than a dozen death, बारा से अधिक लोगों के सोच के देखी, आगे वहां के लोग क्या कह रहे है, ये भी आश्चर जनक है, record में रखा है newspaper ने, कि police raids होती थी, मगर police raid होने से पहले, जो लोग इसके सरगना थे, जो king-ping थे, उनको पहले से information दे दिया जाता था, ताकि वो उस दिन shutter down कर ले, और raid के लिए जब police आए, तो उस दिन वो नदारत रही, बहुत सपस्ट रूप से अकबार में लिखा गया है, even though there were usual police raids, they, those in the liquor trade, were always informed in advance, हमेशा उन्हें advance में information कर दिया जाता था, कि आप दुकान से चले जाएए, ताकि आपके उपर कोई कारेवाही ना हो, कि इसको information advance में दिया जाता है, हमेशा information उसी को advance में दिया जाता है, जो आपका मित्र है, जो आपका साथी है, जिसके साथ आपका साथगाट है, और जहां, जिस जिल्ले में ये हुआ है, वहां के MLA का सपष्ट कहना है, कि हर बार, वो भी opposition party के हैं, उनका भी इस first troop से कहना है, कि हर बार, विदान सभामे में ये विशय उठाना चाहता था, मगर मुझे रोग दिया जाता था, और DMK के, तमाम counsellor से लेकर, प्रसाशन से लेकर, बड़े मंत्री तक, उन तक पैसा पहुँचाया जाता था, और जिस जिल्ले में ये हुआ है, कला कुरिची जिल्ला, यह जिल्ला, this is the stronghold of DMK, और करुणा पुरम भी DMK का stronghold है, कई विदायक वहां से हैं, सांसत भी उनके वहां से हैं, DMK से हैं, तो स्वभाविक रूप से अपने stronghold में, एक complicity के माध्यम से, जिस प्रकार का ये जगन्यकांड हुआ है, मैं आज सवाल पूछना चाहता हूं, सोनिया जी से, राहूल जी से, स्टालीन से, ममता बनर जी से, मलिकार जुन खडगे जी से, कि क्यूं शान्त हैं, इतना क्यूं है, इतने दरित जीवन चले गए, आज एक आवास आपके मूह से नहीं निकल रही, एक व्यक्ति इस विशय पर विशय नहीं उठा रहा, एक व्यक्ति इसके उपर कोई candle मार्च नहीं आयो जित कर रहा, सारे शान्त हैं, यही अगर किसी और राज्य में हो गया होता, तो आप सोचिए, आज विशय किस प्रकार से उपस्थापित किया जाता, प्रस्थापित किया जाता, कल से पारलामेंट आरंब है, मैं आशा करता हूँ, 32 से अधिक, 34-44 लगभग दलितों का जीवन गया है, उनके घर उजड़े, 56 लोगों की मौते हुई है, लगभग 200 लो के लोग, कल महात्मा गांधी जी के प्रतीमा के नीचे अवश्य जाएंगे, अपने बाहों पे काला पट्टी लगा के जाएंगे, वहां मौनवद धारन करेंगे, और मौनवद धारन करते हुए, महात्मा गांधी जो शराब, इलिसिट शराब, और शराब के मौत के आटाब करेंगे गांधी जी इस टाचू इस बिस्टिपल्स आवेटी पर यू Mr. Kharagay Mr. Rahul Gandhi and I believe then when the Parliament starts tomorrow the black band around your forearm arm or the wrist would be for the Dalits who have lost their life because of your incompetence and I believe tomorrow you would stand by Mahatma Gandhiji the father of this nation for what you have done to this nation thank you my friends right that's Sambit Patra speaking on the Tamil Nadu who's tragedy we have Pramod Madhav on the phone line with us Pramod the DMK is blaming the BJP for the hooch tragedy and the BJP is blaming DMK in turn so please give us more details on the political slugfest taking place in Tamil Nadu we have like several updates starting with the way this methanol has been sourced by the culprits Chetna the bigger factor is that methanol is a kind of a product that is used in industrial purposes and it is not allowed for any public to be consumed at that but what happens happened is that like there has been a like a quite lot of quantity that has entered Tamil Nadu and this is where the DMK's the organization secretary RS Bharati claimed that it was sourced out from Uthu Cherry which is ruled by BJP Alliance and he claimed that it is a conspiracy led by Anna Malay and BJP so that's how he's trying to actually put the blame on BJP over there in fact he's claiming that this has something to do with the Vikramandi by-election that is expected to happen this back at the coming month and that's how he's put it who is putting the blame over BJP unfortunately 52 people have died and so like officially and the numbers expected to increase by another three or four which will get the details up today Chetna right thank you Pramuth for joining us with all those details